हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं bliss gvs pharma limited की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आप देख रहे होगे स्टॉक की फॉर्मेशन इजीली आपको समझ आ रही है। कुछ सपोर्ट और रेजिस्टेंस के साथ स्टॉक एक चैनल में ट्रेड कर रहा है, अच्छा चैनल है। आप कुछ लेवल्स बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे होगे ये सपोर्ट मिला था यहाँ पे 77.65 के आसपास स्टॉक को, और ऊपर से जब रेजिस्टेंस खा के नीचे आया तो काफ़ी कंसिस्टेंट सेलिंग थी। सेलिंग की वजह थी क्योंकि नतीजे थोड़े सही नहीं रहे थे, इस वजह से ये सेलिंग देखने को मिली थी। अब ये जोन आप देखोगे बहुत इंपॉर्टेंट है 79-80 का। यहाँ पे आप देखोगे सपोर्ट बहुत सही है और गिर नहीं रहा है स्टॉक। और एक्सटेंड कर देता हूँ तब आपको बेहतर समझ आ रहा होगा कि सपोर्ट यहाँ भी देखने को मिला है इसमें। और इस लेवल को ब्रेक करने के बाद ही स्टॉक में अच्छा खासा बुलिश मोमेंटम आया और आज भी वही देखने को मिल रहा है। यहाँ हैमर कैंडल बनी ये वाली, और इसके बाद एक बुलिश मोमेंटम था, और ये एक सडन बुलिश मोमेंटम के साथ आप देखो गैप बहुत है 85.85 से लेके ऑलमोस्ट 95, तो 10 पॉइंट का ये गैप है। तो गैप फिलिंग करने स्टॉक आएगा तब आएगा, तब से देखेंगे। बट अभी स्टॉक के नतीजे आए थे इसीलिए ये गैप हो गया, और अच्छे नतीजे रहे इसीलिए अच्छा खासा बुलिश मोमेंटम था। एक नज़र नतीजों पे डाल लेते हैं पहले, फिर चार्ट और बता दूंगा। तो यहाँ पे अब आप देखोगे कि जो नतीजे आएंगे, सेल्स इनकी रही हैं वो इंक्रीज़ हुई हैं, 212 CR की रही हैं, और एक्सपेंसेस 158 CR का रहा है। तो ये दोनों ही चीज़ें सही हैं। यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट आप देखोगे तो 54 CR last time से काफ़ी बेहतर है, और अदर इनकम में देखोगे तो 13 CR का इजाफा हुआ है। इसके बाद आप जब प्रॉफिट बिफोर टैक्स पे आओगे तो 59 CR, ये भी ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा है, और same as in net profit इसीलिए अच्छा खासा इंक्रीज़ होके आया, 43 CR कराया। तो रिजल्ट अच्छे रहे हैं कंपनी के, इसी वजह से आप देखोगे यहाँ पे बुलिश मोमेंटम देखने को मिला आएगा। अब ऊपर के कुछ लेवल्स रहेंगे। यहाँ पे आप देखोगे एग्जैक्ट हर्डल क्यों फेस हुआ, क्योंकि ये एक साइकोलॉजिकल लेवल है 100 के अराउंड, इसलिए ये हर्डल फेस होते हुए दिखा है। ये लेवल क्रॉस करते ही आपको देखोगे तो स्टॉक में जो आपको टारगेट देखने को आप मिलेंगे 103 के होंगे पहला टारगेट, तो अपना 103 की में आपको हर्डल फेस होना शुरू हो जाएगा। 103 से 104 हर्डल का सिनेरियो रहेगा। ये जोन क्रॉस करते ही स्टॉक फिर आपको ऊपर के टारगेट दिखाएगा, और वो टारगेट अपने रहेंगे 108 के आसपास तक। तो आपके इस लेवल तक टारगेट रहेंगे। यहाँ से अगर फिर स्टॉक दिखाता है रिवर्सल्स 108 से, तो फिर आप देखोगे स्टॉक फिर से ऐसे ही दिशा में आएगा, क्योंकि आप देखो गैप भी काफ़ी है 10 पॉइंट का। तो इस लेवल से फिर अभी तक तो यहाँ जाएगा, फिर मे बी यहाँ से रिवर्सल दिखाए, तब फिर यहाँ कहीं अगर आपको पकड़ना है, अगर नहीं पकड़ पाए इस स्टॉक को लो पे, तो फिर यहाँ 74 या फिर यहाँ से अगर रिवर्सल देगा 79 80, तो यहाँ कहीं आप इसको कैप्चर कर सकते हैं। अभी तो स्टॉक बुलिश आएगा, नतीजे अच्छे आए हैं, इस वजह से ऊपर लेवल रहेगा। और मे बी एक चीज़ और हो सकती है, बाय मंडे अगर ये लेवल ऊपर क्रॉस नहीं कर रहा है, मे बी सेलिंग प्रेशर देखने को मिले, क्योंकि गैप आप देखो स्टॉक का प्राइस छोटा है, छोटे प्राइस के हिसाब से 10 पॉइंट का गैप बहुत बड़ा गैप होता है।
तो अगर यहाँ से रिवर्सल देता है तो कल ही में भी स्टॉक एक रिवर्सल के साथ ये गैप फिलिंग के लिए आएगा, तो फिर जो सपोर्ट रहेगा आपका कल के लिए वो वाला सपोर्ट भी आपका यहीं पे होगा 683.65 पे। तो ये आपका सपोर्ट रहेगा। अगर स्टॉक गैप फिलिंग के लिए कल आ रहा है, नहीं आ रहा है तो जो टारगेट रहेगा आपका वो ये वाला रहेगा। तो आपको लेवल्स मैंने बता दिए हैं, और बाय एनी चांस अगर आप इसमें फाइंड कर रहे हो कि बीच में भी कहीं लेवल हो तो एक सपोर्ट ये बनते हुए नज़र आएगा आपको, और बीच में फिर आपके लिए एक सपोर्ट यहाँ पे होगा 92.90 पे, फिर फर्दर लेवल के साथ नीचे आएगा तो ये वाले सपोर्ट है 90.90। तो मल्टीपल लेवल्स पे सपोर्ट हैं, आप उस हिसाब से अपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा लीजिएगा, क्योंकि थोड़ी वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है इस स्टॉक में आपको। तो लेवल्स मैंने मल्टीपल बना दिए हैं, अगर स्टॉक इनके अकॉर्डिंगली चलेगा तो उस हिसाब से देख लीजिएगा। लेवल्स इसीलिए मल्टीपल बनाएं क्योंकि थोड़ा आपको बेहतर समझ आएगा, क्योंकि एक सडन फॉल 10 पॉइंट का काफ़ी ज़्यादा होता है अपवर्ड मोमेंटम में, तो वो मूव काफ़ी ज़्यादा हो गया, उस वजह से इसीलिए मैंने ये आपको बताया है कि अगर फॉल करता है तो इन लेवल्स के साथ कहीं ना कहीं सपोर्ट लेगा स्टॉक। तो होपफुली सारी चीज़ें क्लियर हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.